नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Hp Lt Commission 2021 की जो लोग तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए हमने एक प्रयास किया है कि ये जो टेस्ट सीरीज़ है ये उनके लिए लगातार चलाई जाए। और इससे पहले हमने बहुत सारे जो इस तरीके के टेस्ट हैं, इस तरीके के जो प्रश्न हैं वो अपनी प्लेलिस्ट में रखे हैं। एलटी कमीशन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसमें जाके आप उन सभी लेक्चर्स को देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छे तरीके से और बेहतरीन तरीके से हमने कोशिश की है कि आपको सही तरीके से जो है तैयारियां करवाई जाए। और जितने भी हमने प्रश्न रखे हैं वो कहीं ना कहीं सारे के सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। और आज हमने इसमें 25 और क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं और हम प्रयास करेंगे कि इन 25 प्रश्नों से आपके इतने ही प्रश्न या फिर इससे ज़्यादा और प्रश्न बन जाए, जिससे आपके पास एक क्वेश्चन बैंक पूरा का पूरा बन जाएगा। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसा ही बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। हालांकि जो 25वां प्रश्न है देखिए ये इससे पहले हमने डिस्कस कर लिया था। हम तो देखेंगे आज, हम देखेंगे 26वें प्रश्न से। यहाँ पर है सूफी काव्य में इश्क हकीकी का अर्थ क्या है। देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका सूफी काव्य। भक्ति काल के अंतर्गत आने वाली जो शाखा है हमारी ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी शाखा, तो इसके अंतर्गत इश्क हकीकी, इश्क हकीकी का मतलब है यहाँ पर देखिए अलौकिक प्रेम। जो लौकिक प्रेम है उसका अर्थ है इश्क मजाजी, इश्क मजाजी ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर ऐसे भी आपको पूछा जा सकता है इश्क मजाजी। तो सूफी काव्य में इश्क मजाजी से इश्क हकीकी तक, मतलब जो लौकिक प्रेम है, जो सांसारिक प्रेम है, उस प्रेम से आपने ईश्वरीय प्रेम तक पहुंचना है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है जो आपका सूफी काव्य है। इस तरीके से आपको प्रश्न बनने की संभावना यहाँ पर रहती है। तो 26वें प्रश्न का जो सही उत्तर था वो था अलौकिक प्रेम। एंड सूफी काव्य का जो एक चीज़ आपने देखी होगी कि सूफी काव्य का मेरुदंड भी किसको कहा जाता है, प्रेम को ही माना जाता है। और सूफी काव्य में जो आपका ईश्वर है उसको हम स्त्री रूप के में देखते हैं। तो ये प्रश्न भी आपके लिए बनता है यहाँ से, इसको भी आप थोड़ा सा देख के जाएं। और इश्क हकीकी तक पहुंचने के लिए साधक को कितनी अवस्थाओं को पार करना पड़ता है, ये चीज़ मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो I hope आप इस पहले प्रश्न को सही तरीके से समझ गए होंगे कि इसका सही उत्तर क्या है। तो सही उत्तर था इसका अलौकिक प्रेम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, वैष्णव भक्ति का आधार ग्रंथ क्या है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है भक्तिकाल। भक्तिकाल से रिलेटेड आपको अलग अलग तरीके से हर एक डायमेंशन से, हर एक एंगल से प्रश्न दिख जाएंगे। तो यहाँ पर वैष्णव भक्ति का जो आधार ग्रंथ है वो हम सब लोग जानते हैं, वो क्या है आपका, वो है भागवत महापुराण। तो भागवत महापुराण खासकर जो आप कृष्ण काव्य की बात करते हैं वहां पर देखना जो दशम स्कंद है इसका, उसका ज़्यादातर प्रभाव देखने को मिलेगा आपको इसमें। भागवत महापुराण वैष्णव वैष्णव भक्ति का जो आधार ग्रंथ इसको माना जाता है। बात अगर करें ऋग्वेद की तो सबसे प्राचीन ग्रंथ इसको माना जाता है, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। दिव्य प्रबंधनम, ये आपके जो आलवार संत रहे उनकी रचनाओं का पूरा का पूरा जो संकलन है इस शीर्षक से किया गया है रंगनाथ मुनि के द्वारा, जिसमें लगभग 4000 पदों को संकलित किया गया है, जिसमें इकलौते जो आपके षटकोपाचार्य है उनके लगभग 1000 पद उनके इसमें रहे हैं। तो ये चीज़ भी आपको कई बार पूछी जाती है, दिव्य प्रबंधनम शीर्षक का जो संकलन था वो किसने किया है और ये कितने भागों में संकलित है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। एक प्रश्न मैं आपके लिए ज़रूर छोड़ रहा हूं दोस्तों, तो आप उनका आंसर ढूंढने की भी कोशिश साथ साथ कीजिए। गीत गोविंद मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है। देखिए जब भी भक्ति काल की बात आती है, न सिर्फ हिंदी के पेपर में बल्कि कई बार आपने देखा होगा जैसे हिस्ट्री वाले पोर्शन में भी इसको रख देते हैं कि गीत गोविंद के रचनाकार कौन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, इसको आप जरूर याद रखिए, ये अक्सर पूछा जाता रहा है। तो जयदेव की जो गीत गंध गीत गोविंद है ये आपकी कोमलकांत पदावली में रचित कृष्ण काव्य से संबंधित संस्कृत में एक प्रमुख रचना है, तो ये चीज़ भी आप थोड़ा सा ध्यान रखें। नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए आलवार संत मूलतः क्या थे? बहुत ही सिंपल और बहुत ही साधारण सा प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपको पूछे जाते हैं LT TET, LT commission, even अगर आप पीजीटी हिंदी की तैयारियां कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये जो लेक्चर है बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि पीजीटी हिंदी में भी आप देखेंगे खासकर ऐसे ही प्रश्न यहाँ पर रखे जाते हैं। तो यहाँ पर आलवारों के बारे में पूछा गया है, तो आलवार मूलतः क्या थे आपके, ये रहे आपके गायक। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखना है कि इन्होंने गेय पदों के अनुसार ही लिखा है, तो ये चीज़ आपने थोड़ी सी याद रखनी है। ये कवि नहीं थे, ये गायक के रूप में रहे हैं, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखना है। एंड आलवार का मतलब क्या होता है? आलवार का मतलब है ईश्वर में रमा हुआ या ईश्वर में डूबा हुआ, वो चीज़ भी आपको कई बार पूछी जाती है। आलवार संतों का जो देश के किस भाग से इनका संबंध था, तो दक्षिण में जो वैष्णव भक्त रहे वो आपके क्या कहलाए, ये आपके आलवार संत कहलाए। इनकी संख्या की अगर बात करें तो बारह है इनकी संख्या, है ना। अगर इनकी भाषा की बात जाए की जाए तो तमिल भाषा की रहा और केरल प्रांत से इनका संबंध था। ये चीज़ें भी आपको कई बार पूछी जाती है, तो थोड़ा बहुत आप इनको भी ज़रूर पढ़ के जाइए। अगर यहाँ पर बात करें हम देखिए नैनारों की, तो नैनार जो रहे वो रहे आपके शैव, शैव जो संत कहलाए वो आपके नैनार थे। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। और नैनारों की जो संख्या थी वो थी 63। ये प्रश्न भी आपके लिए पूछा जाता है कई बार, तो इसको भी आप थोड़ा सा याद रखे जाइए। आई होप आप आलवार संतों के बारे में और चीज़ें भी थोड़ी बहुत जान गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ये प्रश्न आपको लास्ट टाइम देखेंगे आप तो आपको पूछा गया था कि कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पर मिलता है। हालांकि वो प्रश्न अपने आप में विवादास्पद हो गया था क्योंकि बाद में वो बोर्ड को कैंसिल करना पड़ा था। तो विष्णु कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम अगर हम बात करें तो वो था आपका ऋग्वेद में, लेकिन वहां पर वो ऋषि रूप में था। अगर प्रश्न बिल्कुल क्लियर करके पूछा गया होता कि कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख जो है ईश्वरीय रूप में या उसकी अलौकिक लीला का वर्णन कहाँ पर किया गया, तब बुद्ध चरित था, लेकिन वैसे उसका उत्तर ऋग्वेद ही होना था। यहाँ पर विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख है तो इसका उत्तर भी आपका क्या है, ऋग्वेद में ही इनका इसका उल्लेख सबसे पहले मिलता है। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। अगर यहाँ पर आपको प्रश्न पूछा जाए कि विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में किस रूप में हुआ है, तो ये आपने याद रखना है, यहाँ पर सूर्य के रूप में विष्णु का उल्लेख सबसे पहले मिलता है। ये प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है देखना, इसको भी आपने थोड़ा सा याद रखना है। एंड जो भी आपका भक्तिकाल से रिलेटेड अन्य प्रश्न होगा दोस्तों, तो आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपको उसका उत्तर नहीं मालूम तो हम कोशिश करेंगे कि अपने प्रयासों से उसको भी आपको बताने की कोशिश करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भक्त नामावली के रचनाकार कौन है? तो भक्त नामावली देखिए यहाँ पर रचना रखी गई है, तो इसके जो रचनाकार हैं देखिए ये कौन है, ये है आपके विकल्प नंबर सी ध्रुवदास। तो विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और ध्रुवदास ने बयालीस लीला नामक ग्रंथ भी इन्होंने लिखे हैं, मतलब इन्होंने बयालीस जो ग्रंथ रखे हैं उसके पीछे इन्होंने लीला शब्द को जरूर जोड़ा है, तो उस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए, वो चीज़ें भी आपको पूछी जा सकती है। तो ये था इसका सही आंसर कि बयालीस लीला के नाम से जो ग्रंथ लिखा है देखिए किसने लिखा है, ध्रुवदास ने लिखा है। और ध्रुवदास किस संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं, ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए। कृष्ण भक्त कवियों में जो है इनका उल्लेख होता है, ठीक है। यहाँ पर जो नाभादास है देखिए उन्होंने भक्त नाम भक्तमाल जो है परंपरा में सबसे पहले रचना रची है, ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी ध्यान रखना है। और अष्टयाम भी इन्होंने लिखे हैं। इसके अलावा जो नंददास रहे, नंददास की रचनाओं को आपको ज़रूर पढ़ के जाना है, क्योंकि अष्टछापी कवियों में काव्य सौष्ठव के आधार पर सबसे ज़्यादा जो सशक्त रचनाकार रहे हैं वो रहे हैं आपके नंददास। और ये अष्टछापी कवियों में सबसे छोटे कवि भी माने जाते हैं, लेकिन इन्होंने रचनाएं सबसे ज़्यादा रची हैं। इनकी चाहे अनेकार्थ मंजरी हो, चाहे रस मंजरी हो, चाहे रूप मंजरी हो, या फिर सुदामा चरित हो, या फिर रास पंचाध्यायी और दूसरी एक और सिद्धांत पंचाध्यायी के नाम से इन्होंने रचना रची है, तो वो भी कई बार पूछी जाती है। अनेकार्थ मंजरी, भंवर गीत, भंवर गीत मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है देखना इनकी, वो चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। अक्सर नंददास की रचनाओं को प्रश्न में पूछा जाता है, तो वो चीज़ आप ज़रूर पढ़ के जाइए, हो सकता है ये ये एक बार फिर से आपको पूछा जाए। इसके अलावा यहाँ पर चतुर्भुज दास है, तो चतुर्भुज दास किस अष्टछापी कवि के बेटे थे, हालांकि ये खुद भी अष्टछाप में शामिल रहे हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए। चलिए आई होप आपने थर्टीएथ जो क्वेश्चन है इसको भी सही तरीके से समझा होगा। एंड अगला प्रश्न है देखिए, कबीर परिचय किसकी रचना है? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है यहाँ पर, कबीर परिचय किसकी रचना है? तो कबीर का जो परिचय है वो किस रचना से मिलता है या किसने इसको लिखा है, ये चीज़ आपको पूछी गई है। तो यहाँ पर जो सही आंसर था देखिए ये था अनंतदास, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इन्होंने लिखी है कबीर परिचय। इसके अलावा धर्मदास ने बीजक लिखी है, आप सब लोग जानते हैं, तो ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी याद रखनी है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूफी मत का मेरुदंड क्या है? अगर आपने पहले ध्यान दिया होगा अच्छे से तो आपको हमने ये चीज़ पहले ही बता दी है कि सूफी काव्य का जो मेरुदंड माना जाता है वो है हमारा प्रेम। तो सही चीज़ है यहाँ पर प्रेम, ठीक है। सूफी काव्य का जो रहस्यवाद रहा एंड जो संत काव्य का रहस्यवाद रहा वो थोड़ा सा अलग है, उसमें भी आपको अंतर करना आना चाहिए। अगर नहीं मालूम तो आप वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल इस प्रश्न का जो उत्तर था वो था प्रेम।
नेक्स्ट प्रश्न है देखिए कि किस सूफी काव्य रचना का स्थान डलमऊ जिला रायबरेली है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए यहाँ पर ये था आपका विकल्प नंबर बी चंदायन। तो चंदायन जिसको जो आपके रामकुमार वर्मा है इन्होंने सूफी काव्यकृति की प्रथम रचना इसको माना है और सर्वमान्य मत भी यही है कि प्रथम जो सूफी काव्य की रचना है वो आपकी चंदायन को ही माना जाता है। तो ये आपने ध्यान रखना है, चंदायन मुल्ला दाऊद की रचना है और सर्वमान्य मत यही है कि ये प्रथम प्रेमाख्यानक काव्य है। इसके बारे में आपने थोड़ी सी याद रखना है। एंड माता प्रसाद गुप्त ने इसे लोर कहा या लोर कथा नाम से अभिहित किया है। इस चीज़ को भी थोड़ा सा याद रख लीजिए, है ना, हो सकता है ये चीज़ भी आपको पूछा जाए। सत्यवती का कथा किसकी रचना है? ये ईश्वरदास की कथा है, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए थोड़ा सा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है। देखिए सत्यवती कथा 1500 में लिखी गई थी और जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी है इसे सूफी काव्य परंपरा की प्रथम कृति मानते हैं सत्यवती कथा को। ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी याद रखनी है, हो सकता है इसको आपको पूछा जाए। और इसका जो नायक है देखिए वो है ऋतुपर्ण, है ना, वो इसमें जो आपका शाप से कोड़ी हो जाता है, ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। पद्मावत के बारे में आप सब लोग जानते ही हैं, तो इसके बारे में मैं समझता हूँ बताने की ज़रूरत आपको नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, बाग बगीचों का प्रेमी या बाग बगीचों का कवि किसे कहा जाता है? तो ये कहा था नाभादास ने अपने जो गुरु रहे उनके अग्रदास के लिए। सही आंसर हो जाएगा इसका अग्रदास। इन्हें अग्र अली के नाम से भी जाना जाता है, तो ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी याद रखनी है। अग्रदास ने रसिक संप्रदाय का प्रवर्तन किया था राम काव्यधारा के अंतर्गत। ये चीज़ भी आप याद रखिए, कई बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि अग्रदास किस काव्यधारा से संबंधित रहे हैं, तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका राम काव्यधारा के अंतर्गत। ठीक है, तो ये चीज़ आपने थोड़ी सी याद रखनी है। तुलसी गंग दुओ भय सुकविन के सरदार किसकी पंक्ति है? तो ये जो पंक्ति है देखिए ये है आपकी भिखारी दास की पंक्ति। ये इन्होंने जो गंग कवि है उनके संदर्भ में कही थी, तुलसी गंग दुए भय सुकविन के सरदार। मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है देखिए भिखारी दास की। और भिखारी दास आपकी रीतिबद्ध काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं। उनकी जो प्रसिद्ध रचना रही है वो रही है श्रृंगार निर्णय और छंदार्णव पिंगल छंद निरूपक की एक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। ये चीज़ भी आप थोड़ी सी याद रख के जाइए। आई होप आपने पैंतीसवां प्रश्न अच्छे से समझा होगा और भिखारी दास के बारे में कुछ एक चीज़ें आपने याद रख ली होंगी। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, रामचरितमानस पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा है? तो जो रामचरितमानस है देखिए सबसे पहली बात तो ये जो आपका तुलसीदास के द्वारा रचित सर्वश्रेष्ठ राम काव्य रहा है, है ना, इस पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा है? तो ये रहा आपका अध्यात्म रामायण। तो ये आपने ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है देखिए आपकी अध्यात्म रामायण, जो किसने सबसे पहले शंकर भगवान ने रामायण कथा किसको सुनाई थी? पार्वती को सुनाई थी। उस वक्त जो काकभुशुंडी उस कथा को सुन रहे थे, उसी काकभुशुंडी ने कालांतर में जो रामायण आगे बताई उसको हम अध्यात्म रामायण कहते हैं। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। सबसे ज़्यादा प्रभाव अगर किसी रचना का रहा है इसके ऊपर, तो वो है आपकी अध्यात्म रामायण। ये चीज़ आप ध्यान रखिए। रामचरितमानस, रामचरितमानस के कांड सब लोगों को पता है कि सात कांड है। आप बचपन से रामायण पढ़ते आ रहे हैं, कितने इसको टाइम लगा लिखने में ये चीज़ भी आपको पता है। दो वर्ष सात महीने कुछ छब्बीस दिन के आसपास का समय लगा इसको लिखने में। एंड इसके अलावा जो आपका रामचरितमानस है देखिए उसके बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न ये बनता है कि उसमें जो एक चीज़ है कि आपका आ, मतलब इसमें जो आपकी भाषा रही है वो कौन सी है, तो ये आपकी अवधी भाषा रही है। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। तुलसीदास की बारह रचनाएं हैं टोटल, जो उदयभानु ने माना है, जो प्रमाणिक उनकी मानी है बारह रचनाएं। और यहाँ से आपको ऐसा प्रश्न बनता है कि छः इनकी जो ब्रजभाषा की है, छः जो दूसरी इनकी किसकी है, अवधि की रचनाएं हैं, तो वो आपने ध्यान रखनी है। तो आई होप इस प्रश्न को भी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न बढ़ते हैं आगे। हिंदी साहित्य में सबसे लंबी और समृद्ध काव्य परंपरा किसकी है, किस भक्ति की है? तो ये प्रश्न बहुत ही सिंपल और इजी प्रश्न था कि हिंदी साहित्य में सबसे लंबी और समृद्ध जो काव्य परंपरा मानी जाती है वो है कृष्ण भक्ति की परंपरा। आप देखेंगे कृष्ण भक्त कवियों की भरमार है हिंदी साहित्य में। वनस्पत जो आपका राम काव्य है, राम काव्य इसलिए कम माना जाता है क्योंकि तुलसीदास का जो एक बरगदमयी व्यक्तित्व माना जाता है, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण कि उन्होंने राम काव्य जो रामचरितमानस लिखकर अन्य कवियों के लिए कुछ छोड़ा ही नहीं लिखने के लिए। तो इस आधार पर हम कहते हैं कि सबसे लंबी और समृद्ध जो काव्य परंपरा रही है ये कृष्ण भक्ति काव्य की रही है। शिव भक्ति का उल्लेख आप देखेंगे कि हमारा हिंदी साहित्य में ना के बराबर है, प्रकृति परक भले ही रहा है, लेकिन फिर भी सबसे लंबी जो समृद्ध परंपरा है वो है कृष्ण भक्ति काव्य परंपरा की। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, रामचरितमानस के प्रथम टीकाकार कौन रहे हैं? तो ये प्रश्न रामचरितमानस पर सबसे ज्यादा टीका लिखा गई है, है ना, ये आपने ध्यान रखना है। सबसे ज्यादा टीकाएं रामचंद्रिका सॉरी रामचरितमानस पर, और इससे कम दूसरे नंबर पर जो आती है वो है आपकी बिहारी सतसई, जिस पर पचास से अधिक टीकाएं लिखी गई हैं, लेकिन रामचरितमानस पर उससे भी ज़्यादा टीकाएं लिखी गई हैं। जितने भी यहाँ पर राइटर रहे हैं देखिए, आपने काम ये करना है कि इन सभी राइटर्स ने इनके जी मतलब रामचरितमानस पर कुछ ना कुछ टीकाएं जरूर लिखी हैं, तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले जो रामचरितमानस की टीका लिखी है वो लिखी है रामचरण दास ने। ठीक है, तो ये आपने बताना है, ये प्रश्न आपके लिए कि इन्होंने कौन कौन सी टीकाएं लिखी हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, रत्न बावनी किसकी रचना है? रत्न बावनी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना देखना, जो आपके यहाँ पर रहे हैं केशव दास, इनकी ये प्रसिद्ध रचना है रतन बावनी, और ये इनका कैसा ग्रंथ है, प्रबंधात्मक कृति है। इस तरीके से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। केशवदास की रीति निरूपक जो रचनाएं हैं वो कौन कौन सी हैं, चार रखनी है आपने याद। छंदमाला जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है, और एक इनकी और दो रचनाएं आती हैं, कवि प्रिया, रसिक प्रिया और एक है नक्शिक। ये जो चार हैं ये इनकी जो आपकी रीतिकाल के या रीति निरूपक ग्रंथ आते हैं। बाकी जो अन्य हैं देखिए, चाहे रामचंद्रिका हो गया, चाहे रतन बावनी हो गया, जहांगीर जसचंद्रिका हो गई, या फिर आपकी विज्ञान गीता हो गई, तो ये सारी की सारी कैसी हैं इनकी प्रबंधात्मक कृतियां हैं, ये आपने थोड़ा सा याद रखना है।
सत्यनारायण कवि रतन, ये आपकी ब्रजभाषा के कवि आते हैं द्विवेदी युगीन, और जगन्नाथ दास रत्नाकर भी इसी श्रेणी के कवि हैं। ये दो आपने याद रख लेने हैं, ठीक है। नंददास आपके अष्टछापी कवि हैं, इनकी रचनाओं को थोड़ा बहुत जरूर पढ़ के जाइए, हो सकता है आपको इन तीनों की रचनाओं के बारे में भी पूछा जाए, इंपॉर्टेंट है आपके ये वाले। और मैं अक्सर कहता हूं कि आपको जो टेस्ट देने का मतलब ये नहीं होता है कि मैंने रत्न बावनी पूछ लिया तो आपको रत्न बावनी ही आएगा। यहाँ पर जो विकल्प रखे गए हैं ये भी किसी न किसी पर्पज से रखे गए हैं कि आपने इन विकल्पों से भी कुछ ना कुछ प्रश्न ढूंढने की कोशिश करनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुष्टि से क्या अभिप्राय है। तो देखिए पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन रहे, ये रहे आपके वल्लभाचार्य, ठीक है, वल्लभाचार्य। और इन्होंने संप्रदाय कौन सा चलाया, वल्लभ संप्रदाय चलाया, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ध्यान रखना है इस चीज़ का भी। और पुष्टि मार्ग, पुष्टि से मतलब है भगवत अनुग्रह या भगवत कृपा या ईश्वरीय जो कृपा है उसको ही हम क्या कहते हैं, भगवत कृपा कहते हैं। और आपके लिए यहाँ से प्रश्न ये है कि वल्लभाचार्य की कौन सी ऐसी रचना है जो उन्होंने अधूरी छोड़ी थी, जिसको इनके पुत्र विट्ठलनाथ ने पूरा किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूरसागर क्या है। तो सूरसागर के बारे में आपने यहाँ पर देखना है कि सूरसागर क्या रहा है। यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए वो होना चाहिए था I think गीति काव्य। अगर आपको लगता है दोस्तों कि इसका उत्तर कुछ और है तो आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हालांकि सूरसागर में दृष्टिकूट के कुछ एक पद रखे गए हैं, लेकिन ये कंप्लीटली जो है दृष्टिकूट काव्य नहीं है। इनका जो दृष्टिकूट काव्य पूर्णता है वो है साहित्य लहरी। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। एंड जो यहाँ पर सूरसागर है ये ए या बी में से इसका उत्तर हो सकता है। अगर आपको लगता है कि आपके पास सही, सही उत्तर इसका है तो आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर अगली जो रचना है देखिए, शायद इसका आंसर मैंने आपको ऊपर ढूंढने के लिए कहा था, ये आपको यहीं पर मिल गया कि अणुभाष्य किसकी रचना है। तो अणुभाष्य ही आपकी जो वल्लभाचार्य की रचना है जो इनसे अधूरी छूट गई थी, जिसको विट्ठलनाथ ने बाद में पूर्णता प्रदान की। ये इंपॉर्टेंट रचना है देखना वल्लभाचार्य की, तो इसको आपने थोड़ा सा ध्यान रख लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कृति है वल्लभाचार्य की। एंड नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए यहाँ पर, पुष्टि मार्ग का जहाज सूरदास को किसने कहा है। ये इनकी मृत्यु पर कहा था, ये आप सब लोग जानते हैं। किसने कहा था, विट्ठलनाथ ने कहा था, है ना। जब इन्होंने कहा था कि पुष्टि मार्ग का जहाज जात है, जाको कछु लेना है तो ले, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है, पुष्टि मार्ग का जहाज। अच्छाप में पुष्टि मार्ग का जहाज जो रहे आपके आ, कौन रहे, सूरदास। इसके अलावा अष्टछाप में अधिकारी के नाम से कृष्णदास रहे। अष्टछाप में कीर्तनकार कवि आपके कौन रहे, ये आपके कुंभनदास रहे। और संगीतकार जो संगीतज्ञ श्रेष्ठ माने गए वो आपके इसमें गोविंद स्वामी माने जाते हैं। ये चीज़ आपने ध्यान रखना है। छीतू बाबा जो है छीत स्वामी के नाम से उनको जाना जाता है। ये चीज़ थोड़ी थोड़ी आप याद रख लीजिए। यहाँ पर पुष्टि मार्ग का जहाज पूछा गया था, तो ये है आपके सूरदास। किसने कहा, विट्ठलनाथ ने उनकी मृत्यु पर।
ठीक है, ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, हो सकता है ये चीज़ पूछा जाए। वल्लभाचार्य से सूरदास का किस तरीके का संबंध था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। अगर आपको लग रहा है दोस्तों कि ये तैयारियां और ये जो प्रश्न मैं आपके बीच में रख रहा हूं इनको सही तरीके से बता पा रहा हूं आपको, तो आप प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप भी तैयारियां करना चाहते हैं किसी भी परीक्षा की तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैं आपके टीचमेंट में एक सिल्वर एजुकेटर के तौर पर हूँ और वहाँ पर हमारी जो लाइव क्लासेस लगती हैं आप अगर उनको अटेंड करना चाहें तो आप उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मीरा की भक्ति किस प्रकार की है? तो ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होता रहता है, मैंने एक बार फिर से इसको यहाँ पर आपके बीच में रखा है। तो मीरा की जो भक्ति है देखिए ये है आपकी माधुर्य भाव की भक्ति। माधुर्य भाव से मतलब है जहाँ पर ईश्वर को जो है पति के रूप में या प्रेमी के रूप में रखा जाता है, वही आपका माधुर्य भाव की भक्ति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, नगर शोभा किसकी रचना है? नगर शोभा बहुत महत्वपूर्ण रचना है, देखना ये। नगर शोभा के जो रचनाकार हैं देखिए ये है आपके रहीम दास। इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण राइटर है आपके रहीम दास, जिनको रहीम को जो खाने खाना की उपाधि मिली थी, ये अकबर ने इनको ये वाली उपाधि प्रदान की थी। ये प्रश्न शायद मैंने आपको पहले भी बता दिया था, तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। एंड रहीम की जो ये नगर शोभा है, ये जो इनकी रचना रही देखिए इसकी भाषा क्या है, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी कृति है ये। इसके अलावा इन्होंने नगर शोभा के अलावा इनकी इनकी मदनाष्टक रही, बरवे रामायण रही, है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, उनके बारे में भी थोड़ा थोड़ा आप जरूर पढ़ के जाइए, वो रचनाएं भी कई बार पूछी जाती हैं। तो रहीम इंपॉर्टेंट है, जो आपके दरबारी कवि इनको माना जाता है, अकबर के दरबारियों में शामिल थे आपके रहीम दास। ये चीज़ आपको पूछी जा सकती है। रसखान संप्रदाय निरपेक्ष कवि रहे, देव आपके रीतिबद्ध कवि रहे और सेनापति आपके रीति सिद्ध कवियों में गिने जाते हैं। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है और ऐसा प्रश्न आपको डेफिनेटली एक पूछा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। हो सकता है इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत पूछा जाए, तो यहाँ पर आप इसको ज़रूर याद रख लीजिए। ठीक है, अगला जो प्रश्न है देखिए, मेरे प्राणनाथ श्री श्यामा किसकी पंक्ति है? मेरे प्राणनाथ श्री श्यामा, आगे है देखिए, शपथ करो तीन छाए, ये इस तरीके की ये पंक्ति है। मेरे प्राणनाथ श्री श्यामा शपथ करो तीन छिए, है ना। तो ये वाली पंक्ति किस रचनाकार की है? यहाँ पर जो भी आपके आपके हर एक संप्रदाय से कवि रखे गए हैं, हालांकि संप्रदाय निरपेक्ष जो कवि रसखान है तो इनकी ये वाली पंक्ति नहीं है, ये आप, आपको पहले ही बता देता हूँ। ये जो पंक्ति है देखिए ये है आपके हित हरिवंश की, और हित हरिवंश ने कौन सा संप्रदाय चलाया था? राधा वल्लभ संप्रदाय चलाया। ये चीज़ भी आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है। मेरे प्राणनाथ श्री श्यामा, ये पंक्ति हित हरिवंश की पंक्ति है। और गदाधर भट्ट की मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है जो अक्सर पूछी जाती रही है परीक्षा में, सखी हों श्याम रंग रंगी। ठीक है, ये वाली पंक्ति किसकी है? गदाधर भट्ट की है। मीरा की पंक्तियां भी आपको थोड़ी बहुत याद रखनी है। मेरे तो गिरधर गोपाल नागर और न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरे पति सोई। कुछ इस तरीके की इनकी पंक्तियाँ देखना, उनको भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा बहुत इनके बारे में पढ़ के जाइए। इंपॉर्टेंट जैसे आपके रचनाकार हैं उनकी ही पंक्ति आपने देखनी है, सबकी पंक्तियों को देखने की बात ज़रूरत भी नहीं है। यहाँ पर गदाधर भट्ट जो है ये पंक्ति इनकी महत्वपूर्ण है। मीरा की पंक्तियों से रिलेटेड प्रश्न भी आपको कई बार पूछा जाता है, तो उसको भी आप थोड़ा सा याद रखें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए सूरदास की रचनाओं का संपादन किस शीर्षक से किया गया है? तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सूरदास की जो रचनाएं रही, जितनी भी रचनाएं रही, उनका जो संपादन किया गया है ये राग कल्पद्रुम के नाम से किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ये देखना, इनको आपने ध्यान रखना है। जितने भी आपके जो प्रमुख प्रमुख राइटर हैं उनकी जो रचनाएं हैं उनको अलग अलग कवियों के द्वारा क्या किया गया है, संपादित किया गया है। लेकिन यहाँ पर जो इनकी रचनाओं का संपादन है वो कलकत्ता में 1841 ईस्वी में राग कल्पद्रुम नाम से हुआ है। इस चीज़ को आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है, हो सकता है ये चीज़ पूछा जाए। कवि कुल कल्पद्रुम ये किसकी रचना है, ये आपको देखना है। सुंदरी तिलक और सुंदर पदावली, इन रचनाओं के बारे में, सूरदास पदावली जो है इन रचनाओं के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ये किसकी हैं, इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं ये भी। गौरांग नाम से प्रसिद्ध थे, तो गौरांग नाम के से जो प्रसिद्ध थे रहे, ये रहे आपके चैतन्य महाप्रभु, है ना। इनकी सुंदर काया के चलते इनको गौरांग भी कहा जाता है, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर प्रेम वाटिका किसकी रचना है? तो प्रेम वाटिका के जो रचनाकार रहे हैं, देखिए ये हम सब लोग जानते हैं, ये रसखान की बहुत ही श्रेष्ठ रचना मानी जाती है और इसमें इन्होंने कहा भी है कि प्रेम प्रेम सब कोई कहत प्रेम न जानत कोई, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। प्रेम वाटिका रसखान की है। दान लीला इसके अलावा इन्होंने और लिखी है। सुजान रसखान एक और इनकी कृति है। उन रचनाओं के बारे में भी आप थोड़ा थोड़ा पढ़ के जाइए। रसखान से रिलेटेड कुछ एक और इंपॉर्टेंट तथ्य बचते हैं कि रसखान का जो है वास्तविक नाम क्या था, इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, हो सकता है इस चीज़ के बारे में भी आपको पूछा जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ये चीज़ें ध्यान रखनी रखनी थी। रहीम के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि इनकी कौन कौन सी रचनाएं हैं। मीरा की गीत गोविंद की टीका और नरसी जी का मायरा बहुत ही श्रेष्ठ रचनाएं हैं इनकी, है ना, तो उसको भी आपने ध्यान रखना है। कृष्णदास की कुछ रचनाओं से रिलेटेड आपको प्रश्न नहीं बनेगा, ये आपके अष्टछापी कवि रहे हैं। यहाँ पर ये पंक्ति मैंने आपको पहले ही बता दी। आखिरी जो हमारा आज का प्रश्न है, देखिए, प्रेम प्रेम सबको कहत प्रेम न जानत कोई, जो जन जाने प्रेम तो मरे जगत क्यों रोए। यह पंक्ति रसखान की किस रचना की है, तो इसको हमने यहीं पर देख लिया, ये थी इनकी प्रेम वाटिका से ही, ये चीज़ आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो बस ये थे आज के 25 क्वेश्चन। आई होप आपने इन 25 प्रश्नों से इतने ही प्रश्न और ढूंढे होंगे और बनाए होंगे। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को एक बार फिर से मैं कहूँगा कि लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें चैनल को। तो जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।